Welcome to sociology classes. मैं हूं आपका दोस्त शिबू। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Socialisation के बारे में। जब भी कोई बच्चा जन्म लेता है तो वो एक खाली पन्ने जैसा होता है। वो जितना धीरे-धीरे डेवलप होता जाता है वो अपने फैमिली, स्कूल, फ्रेंड्स, इन सारे लोगों से चीज़ें सीखता जाता है और वो जो खाली पन्ना है वो धीरे-धीरे बढ़ता जाता है। इसी चीज़ को हम बेसिकली कहते हैं Socialisation. यानी कि हमारा जो सोसाइटी है इसके तौर तरीके, यहाँ पर हम किस तरीके से बिहेव करेंगे, सोसाइटी में कौन से चीज़ें एक्सेप्टेबल है, कौन सी चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं है, ये सारे चीज़ें जिस तरीके से हम जानते हैं, जिस प्रोसेस के द्वारा ये सारे चीज़ें हम जानते हैं, इसको कहा जाता है Socialisation. Socialisation बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, साथ-साथ एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जिसके द्वारा आप अपने आसपास किस तरीके का Socialisation process है ये जान सकते हो, लोगों के बीच में किस तरीके का बिहेवियर है हम Socialisation process के द्वारा ही पहले से ही जान सकते हैं। यहाँ पर आज के क्लास में हम पहले देखेंगे कि Socialisation क्या है, इसके अलग-अलग characteristics, Stages, Types, Agents, factors और इम्पोर्टेंस ऑफ Socialisation के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हम अगले क्लास में Socialisation का नेक्स्ट पार्ट करने वाले हैं। वहाँ पर हम थ्योरीज ऑफ Socialisation के बारे में जानेंगे, जहाँ पर हम G H Mead, C H Cooley और सिगमंड फ्रॉयड का जो कॉन्सेप्ट है, थ्योरीज है, उनको डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि शेयरिंग is caring. इस चैनल पे आपको sociology रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पर बहुत सारे Playlist हैं, आप लोग अपने इंटरेस्ट के हिसाब से Playlist चूज़ कर सकते हो, वहाँ से चीज़ें ढूंढने में आपको बहुत आसानी होगी। तो चलिए आज का ये जो क्लास है हम शुरू करते हैं। Socialisation बेसिकली होता क्या है? Socialisation एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पर एक बच्चे को ट्रांसफॉर्म किया जाता है। वो किस तरीके से सोसाइटी में रहेगा, उसका अंदर किस तरीके का कल्चरल वैल्यूज होंगे, उसको सेल्फ अवेयर बनाना, उसको एक नॉलेजेबल पर्सन बनाना, ये सारे चीज़ें बेसिकली हमारा Socialisation का ही हिस्सा होता है। Socialisation के द्वारा एक इंसान के बिहेवियर को मॉडिफाई किया जाता है और उसको सोसाइटी के लिए तैयार किया जाता है ताकि वो सोसाइटी के जो भी तौर तरीके हैं उसको अच्छी तरीके से समझ पाए। हमारे यहाँ पर एक कहावत है, कि परिवार से धर्म और दोस्तों से कर्म पता चलता है। यानी कि अगर हमें किसी इंसान के बारे में जानना है तो उसके फैमिली और दोस्तों के बैकग्राउंड के बारे में अगर हम पता कर ले तो मैक्सिमम उसके बारे में जो भी चीज़ें हैं वो हमें पता चल जाएगा। यानी कि उसके फैमिली ही उसका Socialisation का सबसे फर्स्ट सोर्स होता है। फैमिली से ही वो धर्म के बारे में जानता है, वो उसके जो वैल्यूज़ है वो डेवलप होते हैं। फिर धीरे धीरे वो जब दोस्तों से मिलता है उसका कर्म पता चलता है, यानी कि वो किस तरीके का काम करेगा, उसका वो कौन से ग्रुप का पार्ट बनेगा, ये सारी चीज़ें हम दोस्तों के द्वारा ही समझ सकते हैं। इस वजह से ये जो Socialisation का प्रोसेस है ये बेसिकली एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, जहां पर फैमिली और फ्रेंड्स का इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है। अब पहले हम Socialisation के कुछ Characteristics के बारे में जान लेते हैं कि यहाँ पर हम कौन से कौन से Characteristics देखते हैं। Socialisation जो है वो बेसिकली एक लर्निंग का चीज़ है, यानी कि इसको हम सीखते हैं, ये हम में पहले से इनबिल्ड नहीं होता है, ये बायोलॉजिकल इनहेरिटेंस नहीं है, ये हमें सिखाया जाता है। आप लोगों ने शायद टार्ज़न और मुगली का नाम सुना ही होगा। जो लोग, जो बच्चे बेसिकली जंगल में रह रहे थे, उनका लोगों के साथ कुछ लेन देन नहीं था, नॉर्मल सोसाइटी के साथ कोई इंटरेक्शन नहीं था, तो उन्होंने अपने हिसाब से स्किल्स डेवलप की थी। वहाँ पर जो एनिमल्स है उनके साथ इंटरेक्ट करते हुए वो लोग जिस तरीके से रह रहे थे, टार्ज़न और मुगली वो भी उसी तरीके से ही जी रहे थे। इससे हमें पता चलता है कि Socialisation कितना इम्पोर्टेंट है एक इंसान के लिए। आप जिस जगह पर रहो, रहोगे, जिन लोगों के बीच में रहोगे, आप उसी तरीके से सोशलाइज्ड होगे, यानी कि Socialisation एक लर्निंग का प्रोसेस है। और ये जो Socialisation है ये एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है। ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम अगर एक बच्चे को सोशलाइज कर दे तो यहाँ पर ही बात ख़त्म हो जाती है, ऐसा नहीं है। Socialisation लाइफ लॉन्ग चलता रहता है, बर्थ से लेकर डेथ तक Socialisation का प्रोसेस चलता रहता है और ये एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है। ये Socialisation का प्रोसेस ह्यूमन बिहेवियर को कंट्रोल करने में मदद करता है और ये Socialisation फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों तरीके से हो सकता है। इनफॉर्मल जैसे हम फैमिली से सीख रहे हैं, दोस्तों से सीखते हैं, इसी तरीके से इनफॉर्मली हम सीख सकते हैं। साथ ही साथ फॉर्मली यानी कि हम स्कूल, कॉलेजेस, इन सारे जगहों से भी फॉर्मली सीख सकते हैं।
Socialisation process के द्वारा एक व्यक्ति एक फंक्शनल मेंबर बनता है किसी भी एक सोसाइटी का, यानी कि वो सोसाइटी का जो भी तौर तरीके का सीखता है उसके हिसाब से वो अपना बिहेवियर को शेप करता है, वो एक्ट भी उसी हिसाब से करता है, यानी कि उसे एक फंक्शनल मेंबर बनने में मदद करता है ये Socialisation process. ये Socialisation process के द्वारा लोगों का जो कल्चर है, कल्चरल हेरिटेज है, वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसमिट होता है। यानी कि कोई भी एक माता-पिता अपना जो भी कल्चरल हेरिटेज है, उसका जो भी कल्चर होगा वो अपने बच्चों को सिखाएगा। इस Socialisation process के द्वारा ही हमारा एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में कल्चर ट्रांसमिट होता है। अब देखते हैं Stages of Socialization. हम जन्म से लेके डेथ तक बहुत सारे Socialisation process से गुजरते हैं। यहाँ पर किसी भी एक जगह पर हमारा Socialisation process थम नहीं जाता है। इसी हिसाब से हम जो हमारे जो Socialisation process है इसको कुछ Stages में डिवाइड कर सकते हैं। हमारे एज के हिसाब से इनको कुछ Stages में डिवाइड कर सकते हैं। एच एम जॉनसन ने उनके book sociology a systematic introduction, इस बुक में Socialisation के बारे में बात की थी। उन्होंने इसी बुक में चार Stages of Socialization दिया था। यहाँ पर जो चार स्टेज है वो है oral stage, anal stage, latency stage और Adolescent stage. यहाँ पर जो Latency stage है ये बहुत सारे बुक में ओडिपल स्टेज के नाम से भी दिया गया है, लेकिन जो एक्यूरेट है वो है Latency stage. अब यहाँ पर एक चीज आप लोगों को ध्यान रखना होगा, ये जो Stages है ये Stages of Socialization है। इनको आप लोग सिगमंड फ्रॉयड का जो साइकोसेक्सुअल Stages है, साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंटल Stages है, उनके साथ कंफ्यूज मत करना, क्योंकि वो दूसरे तरीके का स्टेज है जहां पर हमारे लाइफ में किस तरीके से साइकोसेक्सुअल जो थिंकिंग है, थॉट प्रोसेस है, वो डेवलप होते हैं, उसके बारे में हमें समझाता है। लेकिन ये जो जॉनसन का जो Stages है ये हमें अलग-अलग Stages के बारे में बताता है कि Socialisation के द्वारा Socialisation में क्या-क्या अलग Stages हो सकते हैं, इसके बारे में बात करता है। इस चीज़ के ऊपर आप लोग थोड़ा केयरफुल रहिएगा। और ये जो यहाँ पर एज के बारे में पूछा दिया गया है डिस्क्रिप्शन, इसको भी ज़रा याद रखना, क्योंकि एग्जाम में बहुत बार इनके एज के बारे में भी पूछा जाता है। अब हम ये जो चार Stages है इसको डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। पहला जो स्टेज है वो है oral stage. Oral stage basically जन्म से लेकर डेढ़ साल तक चलता है।
यहाँ पर Oral stage यानी कि जो भी बच्चा होता है उस टाइम पीरियड पे वो बातें भी इतना ज़्यादा नहीं कर सकता, उसके पास कुछ ऐसा एक्स्ट्रा कैपेसिटी नहीं होता है। उसके पास जो होता है वो बेसिकली उसका बॉडी लैंग्वेज होता है और साथ ही साथ उसका रोना, हंसना, ये सारी चीज़ें हम Oral stage में देखते हैं। कोई भी बच्चा जब जन्म लेता है तो कुछ वो फिजिकल और मेंटल कैपेसिटीज़ के द्वारा ही जन्म लेता है और ये जो फिजिकल और मेंटल कैपेसिटीज़ है यही उसको Socialisation process में मदद करता है। जब हम Socialisation process की बात करते हैं तो ये स्टार्ट होता है फैमिली मेंबर्स और पेरेंट्स के द्वारा, यानी कि जब बच्चा जन्म लेता है तो पहली बार फैमिली मेंबर्स से ही इंटरेक्ट करता है, यहाँ से ही उसका Socialisation process चालू होता है। Oral stage में कोई भी एक बच्चा लोगों को इमिटेट करने की कोशिश करता है। अगर कोई इंसान हंसेगा तो भी वो हंस, हंसने की कोशिश करेगा, कोई इंसान अगर रोएगा तो भी वो रोने की कोशिश करता है। इस Oral stage में उसका जो मेन चीज़ है वो अपने मुंह से ही खाना खाता है और मुंह से ही चीज़ों को समझाने की भी कोशिश करता है। फिर आता है हमारा दूसरा स्टेज जो है Anal stage. Anal stage में बेसिकली बच्चा जो टॉयलेट का ट्रेनिंग है वो उसको दिया जाता है और वो लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हुए फैमिली को रिकॉग्नाइज कर सकता है, फैमिली रिलेशन को धीरे धीरे समझ सकता है। और साथ ही साथ ये जो स्टेज है ये डेढ़ से लेकर तीन साल तक चलता है, जहां पर वो स्पीकिंग करने मतलब बात बोलता है, फिर वॉक, फिर ईटिंग, ये सारे जो प्रोसेस है ये प्रोसेसेस वो सीखता रहता है, यानी कि वहाँ पर फैमिली के द्वारा उसका एक Socialisation process चलता है। फिर हम आते हैं थर्ड स्टेज, जिस स्टेज को कहा जाता है Latency stage. Latency stage को बहुत सारे बुक में ओडिपल स्टेज के नाम पर भी दिया गया है। अब Latency stage तीन साल से शुरू करके बारह से तेरह साल तक चल सकता है, यानी कि प्यूबर्टी तक ये Latency stage चलता है। अब इस टाइम पे बेसिकली होता क्या है, इस टाइम पे बेसिकली जो बच्चा है वो अपने आप को एक पहचान देने की कोशिश करता है, सोसाइटी में अपने आप को खुद से सोशलाइज करने की कोशिश करते हैं। हम जानते हैं कि कोई भी बच्चा है वो अपने माँ बाप या फिर पेरेंट्स के कंट्रोल में रहता है, यानी कि उसके इर्द गिर्द एक अथॉरिटी होती है। वो इस अथॉरिटी से बाहर निकलकर अपना एक अलग सा पहचान बनाने की कोशिश करता है। यहाँ पर वो अपने दोस्तों के साथ मिलता है, घुल मिलता है, अपने पीयर ग्रुप्स या फिर फ्रेंड्स से वो मिलने के मिलने के बाद वो अपने आप में एक कोऑपरेटिव माइंड मेंटालिटी डेवलप करता है, यानी कि उसका मेंटालिटी जो है वो उस टाइम पीरियड पे बहुत ज़्यादा ग्रो करता है। उस टाइम पीरियड पे वो खेलने कूदने के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करता है।
अब इसी Latency stage में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में बात की थी सिगमंड फ्रॉयड ने। उन्होंने कहा था कि इसी टाइम पीरियड पर जो बॉयज़ है वो ओडिपल कॉम्प्लेक्स डेवलप करते हैं और गर्ल्स जो है वो इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स डेवलप करते हैं। अब ओडिपस कॉम्प्लेक्स बेसिकली है क्या? कोई भी बच्चा इस टाइम पीरियड पे अपने माँ से, कोई भी लड़का अगर होगा वो अपने माँ से बहुत ज़्यादा लगाव रखेगा, वो अपने माँ के लिए एक सेंस ऑफ अट्रैक्शन डेवलप करेगा, जिसके वजह से उसके पिता को वो एनिमी की तरह भी देख सकता है। ये ये जो चीज़ें हैं, ये जो अट्रैक्शन है, हम जिस तरीके से अट्रैक्शन के बारे में बात करते हैं सेक्सुअल अट्रैक्शन नहीं है, यहाँ पर एक अलग तरीके का अट्रैक्शन की बात की जा रही है। यानी कि यहाँ पर जो लड़का है वो अपनी माँ की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होता है, इसको कहा जाता है ओडिपस कॉम्प्लेक्स। और जो लड़की होती है, जो गर्ल होती है, वो अपने पिता की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होता है होती है, इसको कहा जाता है इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स। अब फिर हम आते हैं जो लास्ट स्टेज है वो है Adolescent stage. यहाँ पर इस ये जो स्टेज है Adolescent stage है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेज है हमारे Socialisation process में, क्योंकि ये जो स्टेज है ये प्यूबर्टी से लेकर एडोलेसेंट तक चलता है, यानी कि 18 से 19 साल तक चलता है। यहाँ पर ही लोग अपने जो जेंडर है, सॉरी जो सेक्स है, इसके बारे में जानते हैं, साथ ही साथ उनके जेंडर के जो रोल्स है इसके बारे में भी जानते हैं। इसी टाइम पर वो अपने अंदर सेक्सुअल फीलिंग्स डेवलप करते हैं, साथ ही साथ दोस्तों के साथ घुलते मिलते हैं, लोगों के द्वारा अट्रैक्ट होते हैं। ये फेज बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है इस वजह से Socialisation में, जहां पर वो अपने क्लासमेट और फ्रेंड्स के द्वारा अट्रैक्ट होते हैं। इसी टाइम पीरियड पे कोई भी इंसान अपने recreational activities, creativity, fashion, clubs, sports, ये सारे इंटरेस्ट डेवलप करता है। वो फ्यूचर में कौन सी चीज़ के ऊपर ज़्यादा इंटरेस्टेड होगा, उसका इंटरेस्ट का फील्ड क्या होगा, ये सारे चीज़ें डेवलप होता है यही Adolescent stage में। अब ये Adolescent stage के बाद में भी लोगों का लाइफ है, उस लाइफ लॉन्ग हमारा डेथ तक चलता जाता है प्रोसेस, लेकिन ये चार Stages के बारे में ही जॉनसन ने बताया है। उसके बाद के जो Stages है उनके बारे में जॉनसन ने नहीं कहा है। जॉनसन ने ये चार Socialisation के Stages के बारे में ही बात की थी। अब देखते हैं Types of socialization. हम बहुत सारे अलग अलग Types of socialization देख सकते हैं। इसमें से हम यहाँ पर जो डिस्कस करने वाले हैं वो है primary socialization, secondary socialization, gender socialization, adult socialization, anticipatory socialization और रीसोशियलाइजेशन। अब इनको एक एक करके हम डिस्कस करते हैं।
हमारा पहला Socialisation का टाइप है Primary Socialization. जब भी कोई एक बच्चा छोटा होता है तो उसे कुछ नहीं पता चलता है, उसको उस टाइम पीरियड पे सबसे जो इम्पोर्टेंट Socialisation का एजेंट होता है वो है उसका Family. उसे Family से ही चीज़ें समझ में आती है। उसके आसपास के जो भी मेंबर्स है, फैमिली मेंबर्स है, वो ही उसको बेसिक नॉलेज देते हैं। Primary Socialization में एक इंसान उस टाइम पीरियड पे लैंग्वेजेस समझता है, साथ साथ उसका बिहेवियर किस तरीके का होगा वो शेप किया जाता है। इस वजह से हम देखते हैं कि अलग-अलग जगहों पर लोग अलग-अलग तरीके का भाषाएं बोलते हैं और उनका थॉट प्रोसेस भी उसी हिसाब से डेवलप होता जाता है। यानी कि यहाँ पर जो Primary Socialization का एजेंट है वो है हमारा Family. Family ही हमारा मेनली Socialisation का पार्ट होता है इनिशियली। फिर हम आते हैं Secondary Socialization में। Secondary Socialization, जब कोई एक बच्चा घर से निकलकर बाहर की दुनिया में जाता है उस टाइम पीरियड पे देखते हैं जहां पर वो School में जाता है, फिर फ्रेंड्स का ग्रुप बनाता है। इस, इस टाइम पीरियड पे इस स्कूल्स और फ्रेंड्स के द्वारा ही उसका Secondary Socialization होता है। यानी कि वो एक, एक मेच्योर इंसान की तरह डेवलप होगा इस Secondary Socialization के द्वारा ही। उसका सोसाइटी में क्या रोल है, उसके फ्रेंड्स के ग्रुप में किस तरीके का रोल प्ले करना है, ये सारी चीज़ें वो Secondary Socialization के द्वारा ही सीखता है। अब देखते हैं Gender Socialization. Gender Socialization यानी कि हमें जब जेंडर के रिलेटेड किसी तरीके का शिक्षा दी जाती है या फिर हमें समझ दी जाती है। जब भी कोई एक बच्चा छोटा होता है तो उसे अपने जेंडर के बारे में कुछ पता नहीं चलता है, लेकिन फिर भी उसके जो फैमिली मेंबर्स है, पेरेंट्स है, वो उसे समझाते हैं कि किस तरीके का आपका जेंडर है। जैसे अगर लड़का हुआ तो उसे खेलने के लिए अलग-अलग चीज़ें मिलेंगी, जैसे गन्स मिलेंगी, टॉयज़ मिलेंगी, ये सारी चीज़ें उसको मिलेंगी। लेकिन जब एक लड़की होगी तो उसे अलग तरीके का खिलौने मिलेंगे, उसका Socialisation का प्रोसेस भी अलग होगा। इस तरीके से धीरे-धीरे कोई भी एक बच्चा अपने जो जेंडर है, जेंडर रोल किस तरीके का होगा, वो फ्यूचर में जाकर किस तरीके का रोल निभाएगा, उसका जेंडर क्या है, वो उसे पता चलता है। इस वजह से इस Gender Socialization का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस होता है किसी भी इंसान के लाइफ में। उसे लोग किस तरीके से ट्रीट कर रहे हैं, उसे लोग किस तरीके का चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं, इसके ऊपर डिपेंड करेगा उसका Socialisation का प्रोसेस। हम देख सकते हैं कि जो टीवी है, टीवी के द्वारा, टीवी, मोबाइल, ये सारे चीज़ों के द्वारा भी लोगों को अपना जेंडर के बारे में पता चलता है। वो अपने आप में एक कॉन्शियस फील करते हैं, नहीं मैं मेल हूँ या फिर फीमेल हूँ, ये उसे पता चलता है और उसका क्या रोल होगा ये भी उसे पता चलता है। जैसे अगर लड़की हुई तो उसको खिलौना दिया जाएगा, डॉल्स दिए जाएंगे, साथ ही साथ उसको घर के जो भी सामान है इसके साथ खेलने को दिया जाएगा। लेकिन जो लड़का है उसको फुटबॉल या फिर बॉल देकर बाहर भेजा जाएगा, साथ साथ उसको गन्स दिए जाएंगे। इस तरीके का खिलौने उसके लिए होगा। इस वजह से अलग अलग तरीके का खिलौने एक एक जेंडर को दर्शाते हैं और यही जेंडर Socialisation है, यानी कि लोगों को, बच्चे को उसके जेंडर के बारे में अवेयर करने को ही हम बेसिकली जेंडर Socialisation कहते हैं। फिर देखते हैं हमारा एडल्ट Socialisation. एडल्ट Socialisation यानी कि जो भी इंडिविजुअल है वो जब एक एडल्ट बनता है तो उसके कुछ रोल्स होते हैं। जैसे कोई भी एक हस्बैंड हो सकता है, वाइफ हो सकते हैं या फिर एम्प्लॉय हो सकते हैं। हर किसी का अपना अलग-अलग रोल होता है सोसाइटी में और उसी Socialisation का प्रोसेस कहा जाता है एडल्ट Socialisation. यानी कि कोई भी इंसान एडल्ट होने के बाद जिस तरीके का रोल निभाएगा, एडल्टहुड में उसका जिस तरीके का पोजीशन होगा, उसको कहा जाएगा एडल्ट Socialisation. ये जो Socialisation का प्रोसेस है ये लाइफ लॉन्ग चलता रहता है और एडल्ट Socialisation में उसके नीड्स के हिसाब से वो क्या चाहता है इसके हिसाब से उसके वैल्यूज़ और बिहेवियर डिसाइड होंगे। उसके वैल्यूज़ और बिहेवियर के द्वारा ही सारी चीज़ें गाइडेड होंगी। अब देखते हैं एंटिसिपेटरी Socialisation और रीसोशलिलाइजेशन के बारे में। ये दोनों कॉन्सेप्ट को आप लोगों को थोड़ा केयरफुली समझना होगा। एंटिसिपेटरी Socialisation ये जो कॉन्सेप्ट है ये बेसिकली डेवलप किया था आर के मार्टन ने। आर के मार्टन के अलावा भी क्रिक ने भी एंटिसिपेटरी Socialisation के बारे में बात की थी। अब एंटिसिपेटरी Socialisation एक ऐसा Socialisation process है जहां पर कोई भी एक इंसान एंटिसिपेट करता है कि वो फ्यूचर में किस तरीके का रोल प्ले करेगा, उसके अकॉर्डिंग वो अपने आप को सोशलाइज करने की कोशिश करता है ताकि वो जो भी ग्रुप में जाएगा उस ग्रुप में उसका एंट्री आसान हो और उस ग्रुप में जाकर वो अपने आप को एक कंफर्टेबल पोजीशन में पाए। जैसे कोई भी एक स्टूडेंट अपने आप को टीचर बनाने से पहले वो टीचर का रोल प्ले करता है या फिर ट्रेनिंग लेता है या फिर अपने आप को प्रैक्टिस करने की कोशिश करता है कि मैं टीचर बन के किस तरीके का रोल निभाऊंगा। इसको बेसिकली कहा जाता है एंटिसिपेटरी Socialisation, यानी कि एंटिसिपेट करना। जैसे कोई एक इंसान फौजी बनना चाहता है तो वो फौजी की तरह अपना लाइफ रखेगा, रोज सुबह उठ कर दौड़ेगा, एक्सरसाइज करेगा, यानी कि वो एंटिसिपेट कर रहा है। और सबसे जो बेस्ट एग्जाम्पल है, हम इंडिया में देखते हैं कि कोई भी लड़की शादी से पहले घर का काम करना, घर में क्या-क्या बर्तन है, बर्तन धोना या फिर खाना बनाना, ये सारे चीज़ें उसको सिखाए जाता है, क्योंकि उसे बाद में जाकर दूसरे फैमिली में वही रोल निभाना है। यानी कि उसको पहले से ही सोशलाइज किया जाता है ताकि वो जाकर जो दूसरी फैमिली में जाएगी उस टाइम पर उस तरीके का रोल निभा पाएगी। यानी कि यहाँ पर एंटिसिपेट किया जाता है और इसी Socialisation का प्रोसेस को कहा जाता है एंटिसिपेटरी Socialisation. अब हम देखते हैं रीसोशियलाइजेशन। रीसोशियलाइजेशन का जो कॉन्सेप्ट है इसके बारे में बात की थी एरविंग गॉफमैन ने। अब रीसोशियलाइजेशन बेसिकली हमारा एक ऐसा Socialization process है जहां पर हम जो पुराने तौर तरीके हैं, पुराने जो जीने का तरीका है उसको बदल कर नया एक तरीके में ढाल लेते हैं। हमने क्लास में शुरू में ही बात की थी कि कोई भी एक बच्चा खाली गोरे कागज़ की तरह होता है, वहाँ पर हम बहुत सारे चीज़ें लिख सकते हैं और यही रीसोशियलाइजेशन प्रोसेस में वो जो लिखावट है वो लिखावट इरेजर से मिटाई जाती है। इरेजर से मिटाए जाने के बाद वापस से इसके ऊपर लिखा जाता है, यानी कि उसको वापस से बहुत सारे रूल्स, नॉर्म्स, ये सारे चीज़ें समझाई जाती है, उसमें अलग तरीके का मैनर, वैल्यूज़, ये सारी चीज़ें डेवलप की जाती है और उसे सोसाइटी के लिए एक अप्रोप्रिएट इंसान बनाया जाता है। इसको कहा जाता है रीसोशियलाइजेशन। एरविंग गॉफमैन ने मेंटल आइसलम्स को स्टडी करने के वक्त ये रीसोशियलाइजेशन का कॉन्सेप्ट की बात की थी। उन्होंने देखा था जो भी मेंटल पेशेंट्स हैं उनको रीसोशियलाइज किया जाता है, वो उनका जो जीने का तरीका है उसको बदल के उनको सोसाइटी के लिए अप्रोप्रिएट बनाया जाता है। इसी तरीके से हम जेल में, प्रिजन्स में देख सकते हैं कि वहाँ पर भी जो लोग हैं, क्रिमिनल्स हैं, उनको रीसोशियलाइज किया जाता है, उनका जो कैरेक्टर है उसको बदल कर वापस एक नए तरीके का इंसान बनाने की कोशिश की जाती है। इसके साथ साथ जो भी इंसान एक कंट्री से दूसरे कंट्री तक जाता है उसका जो बाद में जाकर जो Socialisation होता है, उसका जो कल्चरल चेंज होता है, ये सारे वैल्यूज, मैनर्स सब कुछ बदल जाता है। यही है बेसिकली रीसोशियलाइजेशन। अब एंटिसिपेटरी Socialisation और रीसोशियलाइजेशन, इन दोनों का फर्क आप लोगों को ज़रूर पता होना चाहिए। एंटिसिपेटरी Socialisation में हम एंटिसिपेट करते हैं, कोई भी एक रोल निभाने से पहले, उस तक पहुंचने से पहले पहले हम कुछ एंटिसिपेट करके खुद को बदलने की कोशिश करते हैं, उसको कहा जाता है एंटिसिपेटरी Socialisation. जैसे हम शादी से पहले हम अपना एक हस्बैंड या फिर रोल वाइफ का जो भी रोल होगा इसके रिगार्डिंग एक एंटिसिपेट रखते हैं और उसके अकॉर्डिंग खुद को बदलने की कोशिश करते हैं, खुद को उस हिसाब से ढाल लेते हैं। खासकर जो लड़कियां हैं वो अपने आप को उस हिसाब से ढाल लेती है, वो चूल्हा चौका, खाना बनाना, ये सारी चीज़ें सीखती है। ये एंटिसिपेटरी Socialisation है। फिर जब वो दूसरे घर में जाती है, फैमिली में जाती है, तो वहाँ पर जाकर उसको एक अलग तरीके का कल्चर मिलता है, वहाँ पर एक अलग तरीके का लोग मिलते हैं, सारे लोगों के साथ उसको एडजस्ट करना पड़ता है। और वो जो प्रोसेस है, वहाँ पर जो उसका Socialisation होता है उसको कहा जाता है रो रीसोशलाइजेशन। और वो शादी से पहले जो रोल प्ले करने के लिए पहले से ही खुद को तैयार कर रही थी उसको कहा जाता है एंटिसिपेटरी Socialisation. आशा करता हूँ ये जो एंटिसिपेटरी Socialisation और रीसोशलाइजेशन का कॉन्सेप्ट है ये आप लोगों को अच्छी तरीके से पता चल चुका है। अगर फिर भी दिक्कत हुई तो आप लोग ये नोट्स देख लेना, क्योंकि यहाँ पर नोट्स मैंने थोड़ा बेहतर तरीके से बनाने की कोशिश की है। अब देखते हैं Agents of socialization. Socialization process में हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें मायने रखती है। बहुत सारे ऐसे Agents हैं जो हमारे बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करते हैं, हमारे Socialisation process को चेंज करते हैं। इसमें से ये जो चार Agents हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट है। पहला है Family. Family से ही हम बेसिक वैल्यूज सीखते हैं, जैसे लव, अफेक्शन, मैनर्स, एटिक्वेट्स, ये सारी चीज़ें पहली बार हम फैमिली से ही सीखते हैं। फिर हमारा आता है Peer group. अब यहाँ पर Peer group का मतलब क्या है? Peer group का मतलब है ऐसे फ्रेंड्स जो सेम एज से बिलोंग करते हो। बहुत सारे ऐसे दोस्त होते हैं कि वो उनके बीच में एज का बहुत ज़्यादा फर्क होता है, लेकिन Peer group वो ऐसा ग्रुप है जहाँ पर जो दोस्त है वो सारे लगभग सेम एज ग्रुप के होंगे। जब इस तरीके का ग्रुप होता है, Peer group के वजह से लोगों के बीच में एक mutual sense of understanding develop करता है, साथ साथ उनके बीच में एक कोऑपरेशन डेवलप करता है, जिसके वजह से वो सोसाइटी में लोगों को इक्वली ट्रीट करना सीखते हैं और इसी इक्वल ट्रीटमेंट के वजह से हमें सोसाइटी में रहना बहुत आसान हो जाता है। फिर है हमारा School. School एक फॉर्मल एजेंट है। फॉर्मल एजेंट यानी कि यहाँ पर हम फॉर्मली जाकर चीज़ें सीखते हैं। School में बुक्स के द्वारा, टीचर्स के द्वारा हमें गाइड दिया जाता है, हम किस तरीके से एक एटीट्यूड डेवलप कर सकते हैं, हमारा आइडिया किस तरीके का होगा, ये सारी चीज़ें हमारा School में जाकर डेवलप होता है। और ये जो School है ये एक फॉर्मल इंस्टीट्यूशन है जहाँ पर हमारे आइडियाज़, वैल्यूज़, मॉरलिटी, ये सारे चीज़ों को शेप दिया जाता है।
फिर जो एजेंट है वो है Mass Media. आजकल के टाइम पे Mass Media का इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। आजकल हम देखते हैं जो भी बच्चा छोटा होता है तब से ही उसे मोबाइल, टीवी, ये सारे चीज़ों का एक्सपोजर मिलता जाता है। वहाँ पर वो बहुत सारे चीज़ें देखता है, वो अपने जेंडर रोल के बारे में समझता है, यहाँ पर लोग किस तरीके से एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करता है, ये सारी चीज़ें हमें Mass Media के द्वारा ही पता चलता है। हम लोगों के साथ भी आजकल कम्युनिकेट Mass Media के द्वारा ही ज़्यादातर करते हैं। अब ये जो Mass Media है ये आज के टाइम पीरियड पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एजेंट ऑफ Socialisation है, क्योंकि हमारा जो वर्ल्ड है ये एक ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड है। हम इंटरनेट के ज़रिए दूर दूर के जो भी शहर है उसके बारे में जान सकते हैं, वहाँ के जो लोग हैं उनके जो तौर तरीके हैं उनको भी समझ सकते हैं। जैसे मैं इंडिया में बैठ बैठकर अमेरिका का जो तौर तरीका है वो भी समझ सकता हूँ, जापान, चाइना, ये सारी चीज़ें मैं एक्सेस कर पा रहा हूँ। यहाँ पर Mass Media हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट एजेंट की तरह काम करता है। अब देखते हैं Factors of Socialization, यानी कि कौन सा कौन सा वो फैक्टर है जो हमारे Socialisation process के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। यहाँ पर पहला जो है वो है हमारा इमिटेशन। हम जब भी Socialisation process में जुड़ते हैं तो हम चीज़ों को इमिटेट करते हैं। जब हम छोटे होते हैं तो हम चीज़ों को इमिटेट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब हम धीरे-धीरे बड़े होते हैं तब भी हम चीज़ों को इमिटेट करने की ही कोशिश करते हैं, यानी कि लोग जिस तरीके का काम कर रहे हैं उसको कॉपी करने की कोशिश करते हैं। ये कॉन्शियसली भी हो सकते हैं या फिर अनकॉन्शियसली भी हो सकता है। फिर है सजेशन। ये सजेशन लोग हमें दे सकते हैं कि आपको किस तरीके का Socialisation करना है या फिर आपका बर्ताव किस तरीके से होगा, ये सारी चीज़ें लोग हमें सजेस्ट करते हैं। इसके अलावा भी हम खुद से भी खुद को सजेस्ट कर सकते हैं। ये जो सजेशन है ये लॉजिकल भी हो सकते हैं या फिर नॉन लॉजिकल भी हो सकता है। जैसे आप बहुत बार इंडिया में खासकर देखा जाता है कि लोग बोलते हैं आप इस भगवान को पूजा करो तो आपका जो भी दुख दर्द है वो ख़त्म हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर चीज़ें तो लॉजिकल नहीं है, लेकिन आपको सजेशन दिया जा रहा है और आप इसी हिसाब से उस भगवान को पूजा करना स्टार्ट कर देते हो। यानी कि यहाँ पर जो सजेशन है, सजेशन के द्वारा भी लोगों का Socialisation होता है। फिर यहाँ पर Identification, यानी कि जो भी बच्चा है वो धीरे-धीरे अपने आसपास के जो भी चीज़ें हैं उसको आइडेंटिफाई करना सीखता है। कौन सा ऑब्जेक्ट कौन सा काम का है, उसके द्वारा क्या कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आइडेंटिफाई करना सीखता है। इसी Identification के द्वारा भी हमारा Socialisation होता है।
फिर जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है Language. Language सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर ऑफ Socialisation है। अगर आपका Language में पकड़ बेहतर हो, अगर आप बहुत सारे अलग-अलग लैंग्वेजेस सीख सकते हो, तो आपका जो इंटरेक्शन प्रोसेस है, लोगों के द्वारा जो इंटरेक्शन है, लोगों के साथ जो इंटरेक्शन है, ये इतना ही बेहतर होगा। यहाँ पर Language के द्वारा ही लोग एक दूसरे का कल्चर को ट्रांसमिट करते हैं, लोगों के कल्चर को सीखते हैं, सोसाइटी का तौर तरीके हम बेहतर तरीके से सीख सकते हैं। अब देखते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ Socialisation. अब तक हमने Socialisation के बारे में बहुत सारी चीज़ें बात की है, लेकिन ये सारी चीज़ें हम पढ़ क्यों रहे हैं, इसका इम्पोर्टेंस क्या है, ये हमें जानना ज़रूरी है। किसी भी एक व्यक्ति का जो पर्सनालिटी है ये Socialisation के द्वारा ही डेवलप होती है। वो किस ग्रुप में, कौन सी फैमिली में बड़ा हुआ है, उसका फ्रेंड्स किस तरीके का है, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखता है Socialisation में। इस वजह से पर्सनैलिटी का जो डेवलपमेंट है ये Socialisation process के द्वारा ही होता है। ये जो Socialisation है ये एक बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म को एक सोशल बीइंग में तैयार होने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। हमने पहले एक एग्जाम्पल देखी थी कि जो मुगली या फिर टार्जन है वो लोग जंगल में रहते हैं क्योंकि उनके पास लोगों का एक्सेस नहीं है, बाकी नॉर्मल सोसाइटी का एक्सेस नहीं है। इस वजह से जिस तरीके से एनिमल्स जीते हैं उसी तरीके से वो लोग जीते हैं। लेकिन जब हम सोसाइटी में लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, एक दूसरे के साथ मिलते हैं, तब हम एक अलग तरीके का इंसान बनते हैं। हम अपने आप को बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म से कन्वर्ट करके एक सोशल बीइंग बनाते हैं, यानी कि लोगों के साथ इकट्ठा रहते हैं और हम एक अलग तरीके का कल्चर डेवलप करते हैं। Socialisation के द्वारा हमारा ह्यूमन बिहेवियर डिसिप्लिन्ड होता है, यानी कि जो भी सोसाइटी में हम रहते हैं उसके अकॉर्डिंग हम हमारा डिसिप्लिन्स रखते हैं और हम Socialisation process में इस ह्यूमन बिहेवियर को भी सीखते हैं। हम सोसाइटी में किस तरीके का रोल प्ले करेंगे ये भी हमारा Socialisation process के द्वारा ही डिसाइड होता है। ये जो Socialisation process है ये हमारी सोसाइटी में सोशल ऑर्डर को बनाए रखने में मदद करता है, यानी कि हमारा सोसाइटी में जो एक सोशल ऑर्डर है, लोग एक दूसरे के साथ मिलकर रहेंगे, कौन कौन सा काम करेगा, इस तरीके का जो इंटरेक्शन प्रोसेस है, सोशल ऑर्डर है, इसको बजाय रखने में Socialisation बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और साथ ही साथ जो कल्चर है, हमारे सोसाइटी का जो कल्चर है, उसको ट्रांसमिट करने में, एक फैमिली से दूसरी फैमिली तक कल्चर को ट्रांसमिट करने में हमारा Socialisation process बहुत ज़्यादा मदद करता है। इस वजह से Socialisation process बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप आपके आसपास देखोगे तो वहाँ पर हर टाइम पीरियड पर बहुत सारे लोगों के साथ Socialisation process चल रहा होता है। आप आपके खुद का भी एग्जाम्पल ले सकते हो कि आपका किस तरीके का Socialisation process हुआ है। यहाँ पर आप अपने आप को किस तरीके से फिर से रीसोशलाइज कर सकते हो, या फिर आप अपने आप को फ्यूचर में एस्टेब्लिश करने में करने के लिए किस तरीके का एंटिसिपेटरी Socialisation यूज कर सकते हो, ये सारे चीज़ें आप लोग Socialisation के द्वारा ही समझ सकते हो। आज के क्लास में हम Socialisation के रिगार्डिंग बहुत सारे टॉपिक्स को हमने कवर की है। यहाँ पर बहुत सारे चीज़ों के बारे में हमें हमने जानी है। तो आज के क्लास में इतना तक ही था। नेक्स्ट क्लास में हम थ्योरीज ऑफ Socialisation के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर हम बेसिकली मेनली तीन थ्योरीज के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जी एच मीड का डेवलपमेंट ऑफ सेल्फ का थ्योरी, फिर है सी एच कूली का लुकिंग ग्लास सेल्फ, और सिगमंड फ्रॉयड का साइको एनालिटिकल थ्योरी। ये सारे जो Socialisation के रिगार्डिंग थ्योरीज है ये हम नेक्स्ट क्लास में कवर करने वाले हैं। तो आज का क्लास यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ। अगर क्लास अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।